सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, आज की इस वीडियो में क्लास सिक्स के न्यू एनसीईआरटी के हिस्ट्री के सेकंड चैप्टर को देखने जा रहे हैं। हिस्ट्री का पहला चैप्टर हो चुका है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज सेकंड चैप्टर देखेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं साथियों, मैं क्या कर रहा हूं, मैं आपके लिए क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी विषयों को साथियों क्रमवार तरीके से पढ़ाने जा रहा हूं। तो पहला साथियों चैप्टर हो चुका है और आपके लिए पूरी प्लेलिस्ट भी तैयार कर दी गई है क्लास सिक्स की। जितनी भी वीडियोस हो गई हैं वहां पर आप लोग जाकर देख सकते हैं और उस प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। चलिए तो साथियों, बस आपके साथ की जरूरत है। ये जो कंटेंट मैं आपको दे रहा हूं ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, सबसे महत्वपूर्ण कंटेंट आपकी परीक्षा के लिए बनता है। अगर बात करें प्रश्नों की तो प्रश्न जो भी आपको देखने को मिलते हैं वो सब एनसीईआरटी में से देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलिए तो साथियों सेकंड चैप्टर यहां पर आज हम लोग देखेंगे। हम लोग पढ़ेंगे सेकंड चैप्टर का नाम जो है वो आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादक तक है। आज की वीडियो में हम लोग बेसिकली देखेंगे इस चैप्टर में कि आदि मानव के बारे में, आदि मानव अपने समय में कैसे रहते थे, वो क्या करते थे, वो क्या खाते थे और कैसे उन्होंने धीरे-धीरे अपना विकास किया, कैसे उन्होंने मकानों में निवास करना शुरू किया, कैसे उन्होंने खेती करना शुरू की और कैसे उन्होंने अनाज के लिए खेती करना शुरू की, इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे। तो साथियों यहां पर अगर हम लोग बात करें कि प्रारंभिक, क्या आरंभिक मानव आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे, सबसे बड़ा सवाल है। आपने देखा होगा जो भी आदि मानव थे वो कभी इधर कभी उधर, यानी कि कोई उनका ठिकाना नहीं था, कोई उनका मकान बना हुआ नहीं था, वो इधर उधर घूमते थे। तो यहां पर सबसे पहली बात मैं आपको बताऊं, आरंभिक मानव के विषय में जानकारी जो है साथियों हमें कहां से द्वारा, किसके द्वारा खोज तथा गहन के अध्ययन से प्राप्त होती है, तो पुरातत्वविदों के द्वारा। क्या पुरातत्वविदों के द्वारा साथियों की गई खोज तथा गहन अध्ययन से हमें जानकारी प्राप्त होती है किसके विषय में, आरंभिक मानव के विषय में। आरंभिक मानव कह लो या आदि मानव कह लो, एक ही बात है। उसके बाद देखिए जो इस महाद्वीप में 20 लाख साल पहले रहा करते थे, तो साथियों कब रहा करते थे, 20 लाख साल पहले रहा करते थे। ये एक आपको साथियों महत्वपूर्ण पॉइंट आपके लिए है। उसके बाद देखिए आज हम उन्हें उनके भोजन खोजने के आधार पर आखेटक खाद्य संग्रह के संग्राहक के रूप में भी जानते हैं। आमतौर पर वे खाने के लिए जंगली जानवरों का शिकार, मछलियां, चिड़ियों को पकड़ना, फल, मूल, दाने, पौधे, पत्तियां, अंडे इत्यादि का संग्रह किया करते थे। यानी कि वो कोई भोजन खास तौर से नहीं बनाया करते थे जैसे कि आज का मानव बनाया जा, बनाया करता है। वो चिड़ियों को पकड़कर उनको, उनको अपना भोजन बना लेते थे, शिकार कर लेते थे साथियों, मछलियों को पकड़ लिया करते थे, इनको साथियों जो है वो खाया करते थे और जो भी उन्हें पौधे, पत्तियां जो भी अंडे फल मिल जाते थे वो उसको खा लिया करते थे, उसका सेवन कर लिया करते थे। उसके बाद देखिए साथियों, आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे, तो यहाँ पर पहले पॉइंट में लिखा हुआ है कि अगर एक ही स्थान पर ज्यादा दिनों तक रहते तो आसपास के जंगलों, आसपास के जानवरों, पौधों, फलों आदि को खाकर समाप्त कर देते, क्योंकि ये पूरी तरह से साथियों प्राकृतिक वस्तुओं पर ही निर्भर थे। इसलिए उन्होंने भोजन की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ता था। यानी कि मान लीजिए वो किसी एक एरिया में रह रहे हैं तो साथियों चार से पाँच या दस दिन में उस एरिया में जितनी भी साथियों फल हैं, अब एक फल को एक फल खा लो तो दूसरा फल उतना ही बड़ा होने में ज़्यादा समय लगता है, या सब्जी खा लो वहां पर जो उगी हुई है उसको उतनी ही साथियों बड़ी होने में अधिक समय लगता है, तो उसका सफाया वो कर जाते थे एक तरीके से और दूसरे स्थान के लिए प्रस्थान कर जाते थे। और जहां पर दूसरे तरीके से जो साथियों वो जो नए फल लगे हुआ करते थे, नई सब्जियां होती थी, उनका सेवन करना शुरू कर देते थे। उसके बाद देखिए जानवरों का शिकार करते करते एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच जाते थे। उसके बाद देखिए फल फूल अलग-अलग मौसम में आने की वजह से उन्हें प्राप्त करने के लिए अलग-अलग जलवायु वाले क्षेत्रों में पहुंच जाते थे। ठीक है, उसके बाद देखिए मौसम परिवर्तन से होने वाले प्रभाव जैसे कि सूखा, बाढ़ इत्यादि के कारण ये लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर, मान लीजिए जहां पर ये रह रहे हैं वहां पर सूखा पड़ गया या वहां पर बाढ़ आ गई, तो इस वजह से भी इनको अपना प्रस्थान छोड़ना पड़ता था, अपनी जो पुरानी जगह है वो छोड़ना पड़ती थी। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि आरंभिक मानव या आदि मानव के बारे में जानकारी हमें कैसे मिल सकती है। चलिए साथियों देखिए कि पुरातत्वविदों को कुछ ऐसी वस्तुएं मिली हैं जिनका निर्माण, जिनका उपयोग आखेटक खाद्य संग्रह किया करते थे। यह संभव है कि लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए हों। इनमें से पत्थरों के औजार आज भी बचे हुए हैं, आपने देखा है। कुछ औजारों का उपयोग फल फूल काटने, हड्डियों और मांस काटने तथा पेड़ की छाल और जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता है। कुछ के हाथ, कुछ के साथ हड्डियों या लकड़ियों के मुद्दे लगाकर भाले, बाड़ जैसे हथियार बनाए जाते हैं। उसके बाद देखिए साथियों के रहने की जगह निर्धारित करना, तो यहाँ पर साथियों मानचित्र का सहारा भी हम लोग लेंगे और मानचित्र के सहारे भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। अगर बात करें रहने की जगह वो कैसे निर्धारित करते थे, तो लाल त्रिकोण वाले स्थान वे पूरा स्थल हैं। तो आपको यहाँ पर साथियों मैं आपको दिखाऊंगा जो लाल स्थान वाले, जैसे कि मैं आपको अभी दिखा दूं यहाँ पर जो लाल त्रिकोण वाला स्थान है वो क्या है, भीमबेटका नामक स्थान है। तो अगर बात करें लाल त्रिकोण वाले स्थान वे पूरा स्थल है साथियों जहां आखेटक खाद्य संग्रह के होने के प्रमाण मिलते हैं। तो साथियों यहाँ पर मैंने आपको अभी दिखाया था कि भीमबेटका की जब हम बात करते हैं, त्रिकोण लाल वाला जो है यहाँ पर आखेटक खाद्य संग्राहक के होने के प्रमाण मिलते हैं। इसके अलावा और भी कई सारे स्थान हैं जो आखेटक खाद्य संग्राहक रहते थे। ये लोग रहने के लिए ऐसे स्थानों का चुनाव किया करते थे जहाँ इनको भोजन आसानी से मिल जाए, जैसे कि शिकार इनको मिल जाए, फल फूल इनको मिल जाए, जड़ पानी ये सब इनको आसानी से मिल जाए, वहाँ पर साथियों ये रहा करते थे। उसके बाद देखिए कि नीले वर्ग में प्रत्येक बिंदु में उस जगह को दर्शाया गया है जहाँ पुरातत्वविदों को शुरुआती कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य मिले हैं। तो साथियों जो भी नीले वर्ग में आपको दर्शाया जा रहा है वहाँ पर क्या मिला है, कृषकों और पशुपालकों के होने का साक्ष्य मिला है। जैसे कि कृषकों और पशुपालकों के होने का साक्ष्य यहाँ पर मिला हुआ है, कोल्डी हवा और महागवा में, चिरौंद में मिला हुआ है। उसके अलावा आप लोग देख सकते हैं साथियों दाउजली हेडिंग में मिला हुआ है। कई सारे यहाँ पर जगहें हैं, हल्लूर में मिला हुआ है, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हल्लूर में। उसके अलावा साथियों कहाँ कहाँ पर अगर बात करें तो ये साथियों बुर्जहोम में और मेहरगढ़ में, ठीक है, बुर्जहोम में, मेहरगढ़ में, यहाँ यहाँ पर जो साथियों नीले मैंने आपको दिखाए हैं, यहाँ पर नीले वर्ग में प्रत्येक बिंदु उस जगह को दर्शाता है जहाँ पुरातत्वविदों को शुरुआती कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य मिले हैं। ये पूरे उपमहाद्वीप में पाए गए हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण पश्चिमोत्तर क्षेत्र में आधुनिक कश्मीर में और पूर्वी तथा दक्षिणी भारत में पाए गए हैं। चलिए उसके बाद साथियों अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि साथ ही इस बात का भी ध्यान रखते हैं, रखते थे कि इनको कोई जंगली जानवर ना खाए। जो आदि मानव थे ध्यान रखते थे अपना कि इनको कोई जंगली जानवर ना खा जाए और प्राकृतिक आपदाएँ से बचे रहें, जैसे कि सर्दी है, बरसात है, इनके बचाव हो साथियों, बचाव हो सके। इसके लिए ये लोग कंदराओं व गुफाओं का चयन करते थे, ठीक है। चूँकि पत्थर के उपकरण बहुत महत्वपूर्ण थे इसलिए ये लोग ऐसी जगह ढूंढते रहते थे जहाँ पर अच्छे पत्थर मिल सके। तो आपको इस बात की भी जानकारी हो गई। उसके बाद देखिए साथियों शैल चित्रकला जिन गुफाओं में लोग रहते थे, शैल चित्रकला साथियों जिन गुफाओं में लोग रहते थे उनमें कुछ दीवारों पर चित्र मिले हैं। शैल चित्रकला इनमें से हमें क्या पता चलता है, जिसमें कुछ उदाहरण मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं से मिले चित्र हैं। इनमें जंगली जानवरों का बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है। उसके बाद पैराग्राफ में साथियों क्या बताया गया है कि पूरा स्थल की अगर बात करें, पूरा स्थल, तो पूरा स्थल साथियों क्या स्थान है, उस स्थान को कहा जाता है जहाँ पर औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। ऐसी वस्तुओं का निर्माण ने अपने काम के लिए किया था, ऐसी वस्तुओं का निर्माण इन्होंने अपने काम के लिए किया था और बाद में वे उन्हीं वहीं पर उनको वहीं पर छोड़ दिया। ये जमीन के अंदर, जमीन के ऊपर, कहीं भी समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। आग की खोज की अगर साथियों हम लोग बात करें तो सबसे पहले राख को कुरनुल गुफा में पुरातत्वविदों ने पाया, यानी कि सबसे पहले जो राख को पाया गया ना, राख को साथियों सबसे पहले कहाँ पर पाया गया, तो साथियों पुरातत्वविदों के द्वारा कुरनूल गुफा में पाया गया। जब आग जलती है तो उसमें कुछ जो कुछ कागज वगैरह जल जाते हैं, कागज जलने के बाद क्या बन जाते हैं, वो राख का ही रूप ले लेते हैं। तो इससे ये बात स्पष्ट होती है कि आरंभिक मानव आग जलाना सीख चुके थे। ये बात एक सबूत है, राख जो है ये एक सबूत है कि जो आरंभिक मानव था, आदि मानव था, इसने आग का ज्ञान ले लिया था, आग को जलाना सीख लिया था।
इसका उपयोग ये लोग मांस पकाने के लिए करते थे और जो खतरनाक जानवर हैं, जानवरों को दूर भगाने के लिए करते थे, प्रकाश उत्पन्न करने के लिए भी करते थे। आप लोग देखेंगे कि अगर साथियों एक मशाल है, यानी कि वो मशाल में आग जल रही है और अगर शेर भी आपके सामने आ जाए तो शेर भी उसको देखकर डरता है, अगर वो उस पर उसके पास करोगे तो वो भागेगा। तो आदि मानव ऐसे शेरों से अपना बचाव करते थे। रोशनी के लिए साथियों गुफाओं में जब आदि मानव रहते थे तो गुफाओं में रोशनी करने के लिए ये काम करते थे, आग का इस्तेमाल करते थे। उसके बाद देखिए नाम और तिथियों की बात करें तो पुरातत्वविदियों ने पुरातत्वविदों ने आरंभिक काल का नाम क्या रखा साथियों? पुरा पाषाण काल रखा। क्या रखा? जो आरंभिक काल था इसको नाम क्या दिया? पुरा पाषाण काल दिया। यह दो शब्दों यानी कि पुरा और पुरा का मतलब हो जाएगा प्राचीन और पाषाण का मतलब हो जाएगा पत्थर से बना। तो ये नाम साथियों पुरा स्थलों से प्राप्त पत्थर के औजारों के महत्व को दर्शाता है। पूरा पाषाण काल जो है ये पत्थरों के औजारों के महत्व को दर्शाता है। पूरा पाषाण काल साथियों 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान माना जाता है। इस काल की अगर बात करें तो इस काल को तीन भागों में विभाजित किया गया है। किस किस भाग में साथियों? आरंभिक पुरा पाषाण युग, मध्य पुरा पाषाण युग और उत्तर पुरा पाषाण युग में बांटा गया है। ये बात आपको ध्यान रखना है। मानव इतिहास की लगभग निन्यानवे प्रतिशत कहानी इसी काल के दौरान ही घटित हुई थी। ठीक है, उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का आपके सामने जो पैराग्राफ है उसमें लिखा हुआ है कि जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे क्या कहा जाता है? उसे मेसोलिथ कहा जाता है। ये बात आपके जानने योग्य है कि जिस काल से हमें पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो उसे मेसोलिथ यानी मध्य पाषाण युग कहते हैं। इसका समय लगभग साथियों कितना है? तो 12,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले तक माना जाता है। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे। इन्हें माइक्रोलिथ यानी कि लघु पाषाण काल कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता था साथियों? लघु पाषाण काल कहा जाता था। प्राय इन औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के मुद्दे लगे हंसिये और आरी जैसे औजार मिलते थे। कौन कौन से साथियों औजार मिलते थे? हड्डियों या लकड़ियों के मुद्दे लगे हंसिया हंसियां और ठीक है आरी जैसे औजार मिलते थे। साथ साथ पुरा पाषाण युग वाले औजार भी इस दौरान में बनाए जाते रहे हैं। उसके बाद देखिए अगले युग की शुरुआत लगभग जो हुई है वो दस हजार साल पहले से होती है। इसे नवपाषाण युग कहते हैं। क्या कहते हैं? नवपाषाण युग कहते हैं। उसके बाद देखिए बदलती जलवायु, तो लगभग बारह हजार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े परिवर्तन आए और गर्मी तेजी से बढ़ने लगी। इसी कारण कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे, जिससे भेड़ बकरी गाय जैसे जानवरों की संख्या बढ़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते हैं। उसके बाद देखिए कि जो शिकार, जो लोग शिकार करते थे लोग, वे लोग इनके साथ आए और इनके खाने पीने की आदतों व प्रजनन के समय की जानकारी हासिल करने लगे।
और धीरे धीरे साथियों इनको पालने लगे। इसी दौरान उपमहाद्वीप के अलग अलग इलाकों में गेहूं, जौ, धान जैसे अनाज प्राकृतिक रूप में उगने लगे थे। फिर लोगों ने साथियों भोजन के लिए इनको बटोरना आरंभ कर दिया और साथ ही अनाज पैदा करना भी सीख लिया। इस प्रकार धीरे धीरे कृषक बन गए। तो देखा आपने साथियों ये आदि मानव से कैसे धीरे धीरे कृषक बन गए, यानी कि किसान बन गए हम लोग कह सकते हैं। उसके बाद देखिए सबसे पहले जिस जानवर को पालतू बनाया गया वे कुत्ते का जंगली पूर्वज या धीरे धीरे साथियों लोग भेड़, बकरी, गाय और सुअर जैसे जानवरों को अपने घरों के नजदीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे और ज्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग अन्य जंगली जानवरों के आक्रमण से इनकी सुरक्षा किया करते थे और इसी तरह धीरे धीरे पशुपालक बन गए। तो यहाँ पर आपको ये मालूम पड़ा कि पशुपालक जो थे साथियों ये आदि मानव कैसे बन गए। तो सबसे पहला जो पालतू बनाया था वो किसको बनाया था? कुत्ते को बनाया था, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर देखें कि एक नवीन जीवन शैली के बारे में जब बात करें तो नवीन जीवन शैली में साथियों जब लोग पौधे उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक ही जगह पर लंबे समय तक रहना पड़ा। ठीक है, जब उन्होंने पौधे उगाना शुरू किए, अब पौधा साथियों दो से चार दिन में तो उग नहीं पाता है, उसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो जब लोग पौधा उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक ही जगह पर लंबे समय तक रहना पड़ा। बीज होने से लेकर फसलों के पकने तक पौधों की सिंचाई करना, उनके खरपतवार को हटाना, जानवरों और चिड़ियों से उनकी सुरक्षा करना जैसे बहुत सारे काम होते हैं। और ये जब वो काम करने लगे साथियों तो क्या होता है देखिए कि अनाज को भोजन और बीजों दोनों ही रूपों में बचाकर रखना आवश्यक था, इसलिए लोगों को इसके भंडारण की बात सोचनी पड़ी। बहुत से इलाकों में लोगों ने मिट्टी के बड़े-बड़े बर्तन बनाए, टोकरियां बुनी या फिर जमीन में गड्ढा खोदा। देखिए अगर बात करें तो इनको साथियों पौधे उगाने के लिए लंबे समय तक कहाँ रहना पड़ा, एक ही जगह पर रहना पड़ा। तो इनकी एक निवास की प्रवृत्ति बनी, यानी कि एक ही जगह पर लंबे समय तक ठहरने की इनकी आदत बनी। ठीक है, उसके बाद भी आपने देख लिया। अब उसके बाद देखिए स्थायी जीवन की ओर ये कैसे बढ़े, तो पुरातत्वविदों को कुछ पुरातत्वविदों को कुछ पुरा स्थल पर झोपड़ियां और घरों के निशान भी मिले हैं, जैसे कि बुर्ज होम वर्तमान में कश्मीर में है ये साथियों, के लोग गड्ढे के नीचे गड्ढे के नीचे घर बनाते, जिन्हें क्या कहा जाता, तो गर्तवास जिन्हें कहा जाता। इसमें उतरने के लिए सीढ़ियां होती थीं, इससे उन्हें ठंड के मौसम में सुरक्षा मिलती होगी। पुरातत्वविदों को झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों ही स्थानों पर आग जलाने की जगह भी मिली है, तो इससे भी कई सारी साथियों चीजें जो हैं वो सामने आई हैं। चलिए उसके बाद साथियों यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो बहुत सारी जगह से पत्थर के औजार भी मिले हैं। इनमें से कई ऐसे हैं जो पुरा पाषाण युगीन उपकरणों से भिन्न हैं। इन्हें इसलिए इन्हें साथियों नव पाषाण युग माना गया है और वे औजार भी हैं जिनकी धार को और अधिक पैना करने के लिए पॉलिश चढ़ाई गई थी। ओखली और मौसम का प्रयोग अनाज तथा वनस्पति से प्राप्त अन्य चीजों को पीसने के लिए किया जाता था। कुछ औजार हड्डियों से भी बनाए जाते थे। ठीक है, चलिए तो उस समय साथियों कुछ औजार हड्डियों से भी बनाए जाते थे, जैसे कि यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हैं कुछ पत्थर यहाँ पर हैं। ठीक है, कुछ अलग-अलग प्रकार के पत्थर यहाँ पर हैं, कुछ औजार हड्डियों से भी बनाए जाते थे। ठीक है, चलिए उसके बाद यहाँ पर देखिए कि नवपाषाण युग के पुरा स्थल में क्या लिखा हुआ है साथियों, नवपाषाण युग के पुरा स्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं। कभी-कभी इन पर अलंकरण भी किया होता है। ठीक है, यानी कि कुछ लिखा हुआ भी होता है। बर्तन का उपयोग चीजों को रखने के लिए किया जाता था। धीरे-धीरे लोग बर्तनों का उपयोग करना खाना बनाने के लिए भी करने लगे साथियों। चलिए उसके बाद देखिए मेहरगढ़ में जीवन और मृत्यु। मेहरगढ़ में जीवन और मृत्यु यानी कि यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। मेहरगढ़ जो है, मेहरगढ़ के बारे में बताया गया है कि ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है मेहरगढ़। मेहरगढ़ जो है साथियों ये वो स्थान है जहाँ की स्त्री पुरुषों ने इस इलाके में सबसे पहले गेहूं की उगाना और भेड़ बकरी पालना शुरू की। ठीक है साथियों, उसके बाद देखिए कि यहाँ आपको पता चला कि गेहूं की उगाना सबसे पहले और भेड़ बकरी पालना कहाँ पर की गई, तो सबसे पहले मेहरगढ़ की औरतों ने की। यह विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियां मिली यहाँ पर, इनमें हिरण, सुअर जैसी जंगली जानवरों तथा भेड़ और बकरियों की हड्डियां मिली। मेहरगढ़ में इसके अलावा चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष भी मिले हैं। प्रत्येक घर में चार या उससे ज्यादा कमरे हैं। इनमें से कुछ संभवतः भंडार के काम आते होंगे। ठीक है, तो ये बात आपने जानी। उसके बाद देखिए साथियों कि मृत्यु के बाद मृतक के सगे संबंधी उसके प्रति सम्मान जताते हैं। लोगों की आस्था थी कि मृत्यु आस्था के बाद भी जीवन होता है। चलिए उसके बाद यहाँ पर साथियों आप लोग देखेंगे क्या लिखा हुआ है कि इसलिए कब्रों में मृतकों के साथ कुछ सामान भी रखे जाते थे। तो साथियों पहले क्या किया जाता था कि जिसकी भी कब्र बनाई जाती थी तो मृतक के साथ कुछ सामान भी रखे जाते थे। मेहरगढ़ में ऐसी कई कब्रें मिली हैं। एक कब्र में एक मृतक के साथ एक बकरी को भी दफनाया गया है। संभवतः इसे परलोक में मृतक के खाने के लिए रखा गया हो। तो साथियों यहाँ पर आपको कई सारी आज की इस वीडियो में जानकारी देखने को मिली होगी।
यहाँ पर साथियों कई सारी जानकारी आपने देखी कि जो आदि मानव था इसने अपना धीरे धीरे विकास कैसे किया, आदि मानव के बारे में जो आदि मानव क्या-क्या करते थे, कैसे रहते थे, उनका रहन सहन कैसा था, क्या खाते थे, कहाँ-कहाँ रहते थे, उनकी जो एक जगह से दूसरी जगह वो चले जाते थे, फिर उन्होंने धीरे-धीरे एक जगह पर ठहरना शुरू किया, निवास की जो प्रवृत्ति आई उनके पास, वो सारा कुछ आज के आज के इस चैप्टर में आप लोगों ने देखा। तो साथियों यहाँ पर सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक हम लोग एनसीईआरटी जो न्यू एनसीईआरटी है, अपडेटेड 2023 की न्यू एनसीईआरटी है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे और हर एक वीडियो में एक पूरा चैप्टर को कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो साथियों प्लेलिस्ट आपके लिए तैयार कर दी गई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और उसके अलावा साथियों मैं आपको बता दूं कि एनसीईआरटी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि एग्जामिनर के द्वारा जो प्रश्न उठाए जाते हैं वो एग्जामिनर के द्वारा एनसीईआरटी बुक्स में से ही उठाए जाते हैं। तो सबसे पहले साथियों चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करेंगे और वीडियो के बारे में एक बार आप सभी लोग जरूर बताएंगे कि अगर आपको सिक्स टू ट्वेल्थ की एनसीईआरटी बेस्ड आपको सभी विषय की वीडियोस चाहिए हैं तो कमेंट सेक्शन में एक बार लिख देंगे कि हाँ सर एनसीईआरटी कराइए। चलिए तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए। सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए। सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए। सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।